आज ही Doubtnut App डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology Doubts का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत Video Solution पाओ। Download now.
Hello guys, welcome to Doubtnut. आज का हमारा डाउट है, हमें बोला है इन Dumas मेथड अगर हमें 5.5 ग्राम क्या दिया है, ऑर्गेनिक कंपाउंड गिवन है। ओके, तो हमें बोला है कि जो नाइट्रोजन जो कंटेन कर रहा है नाइट्रोजन, जो 0.5 ग्राम हमारा क्या गिवन है हमें ऑर्गेनिक कंपाउंड, और उसमें बोला है कि उसने जो हमारी वन वन टू एम एल क्या होगी नाइट्रोजन, वो क्या होती है STP पे होती है। तो हमें क्या बताना है, परसेंटेज बताना है नाइट्रोजन का, नाइट परसेंटेज बताना है नाइट्रोजन का इन पॉइंट फाइव ग्राम के अंदर ऑफ दिस कंपाउंड। तो हमें ये चार ऑप्शन भी गिवन है, इन चार ऑप्शंस में हमें पिक करना है क्या करेक्ट हमारा ऑप्शन क्या होगा। तो देखो हम जानते हैं क्या कि जो हमारा इसके लिए नाइट्रोजन की जो परसेंटेज होती है उसके लिए हम बेसिकली सबसे पहले हम देख लेते हैं हमें क्या क्या गिवन है। हमें बेसिकली क्या गिवन है, हमें वॉल्यूम गिवन है, वॉल्यूम ऑफ N two given है एट S T P. S T P पे हमें क्या गिवन है, नाइट्रोजन की वॉल्यूम गिवन है जो कि कितनी है, one one two M L given है। ओके, ये नाइट्रोजन की वॉल्यूम है STP पे। मोर ओवर जो हमें ऑर्गेनिक सब्सटेंस दिया है जिसके अंदर नाइट्रोजन कंटेनिंग है, तो जो हमारा ऑर्गेनिक कंपाउंड है, जो ऑर्गेनिक कंपाउंड वो हमें कितना गिवन है, वो हमें गिवन है पॉइंट फाइव ग्राम। ओके, ये हमें गिवन है। तो हमसे निकलवाया क्या, परसेंटेज ऑफ नाइट्रोजन निकलवाया, मतलब नाइट्रोजन का क्या परसेंटेज होगा। ओके, तो देखो इसके लिए एक डायरेक्ट रिलेशन होता है कि जो नाइट्रोजन की हमें क्या निकालनी है, परसेंटेज ऑफ नाइट्रोजन मुझे निकालना है, उसके लिए डायरेक्ट रिलेशन होता है which is nothing but this is twenty eight को अगर मैं डिवाइड करता हूँ two two and four double zero, है ना, जो हमारा twenty two point four litre होता है उसको बेसिकली मैंने क्या कन्वर्ट किया है, एम एल में कन्वर्ट किया, तो उसको लिखा two two four zero zero, because जो हमारा ये न-, जो नाइट्रोजन का जो वॉल्यूम गिवन है वो भी किसमें, एम एल में, तो this is also in M L. Okay, और this is the molecular mass of the N two. Okay, तो क्योंकि हम उसका मोल-, वो निकाल रहे हैं, परसेंटेज निकाल रहे हैं, तो द-, ऊपर क्या हम रखते हैं, volume of N two S T P से क्या करते हैं, मल्टीप्लाई करते हैं, तो this is volume of N two at S T P, है ना, और इसको हम डिवाइड कर देते हैं जो हमारा ऑर्गेनिक सब्सटेंस का वेट गिवन है, यानी हमें जो क्या गिवन है, मास ऑफ ऑर्गेनिक, जो भी ऑर्गेनिक ही हमें कंपाउंड गिवन है उसका मास से हम इसको क्या कर देते हैं, डिवाइड ऑफ और ऑर्गेनिक। ओके, तो अब देखो मुझे इसकी मास परसेंटेज, इसका मुझे निकालना है परसेंटेज कितना होगा, तो मैं जस्ट क्या करूँगा, 28 लूँगा और नीचे क्या लूँगा, ये twenty two point twenty two and four double zero, है ना, इसको मैं मल्टीप्लाई करूँगा। देखो इसकी वॉल्यूम कितनी गिवन है एम एल में, तो इसकी वॉल्यूम हमें कितनी गिवन है, ये देखो एम एल में होना चाहिए, है ना, this should be in M L. Okay, तो ये हमें गिवन है ऑलरेडी, कितनी है, एक सौ बारह एम एल है।
इसको अगर मैं डिवाइड करूँगा किससे, मास ऑफ ऑर्गेनिक कंपाउंड से, तो मास ऑफ ऑर्गेनिक कंपाउंड हमने यानी वेट ऑफ ऑर्गेनिक कंपाउंड हमें कितना दिया है, ये पॉइंट फाइव ग्राम हमें दिया है। तो जब हमारी परसेंटेज आएगी, क्योंकि अब हमें क्या करना है, हमें परसेंटेज निकालना है, तो परसेंटेज निकालने के लिए मैं क्या करता हूँ, इसको 100 से मल्टीप्लाई करता हूँ, क्योंकि मुझे परसेंटेज भी निकालनी है। ओके, तो मैं ऊपर के भी मल्टीप्लाई करा देता हूँ क्योंकि मुझे परसेंटेज निकालनी है। तो to calculate the percentage of this हमें क्या मिलता है, हमें क्या मिलेगा after solving this, I will get 28% जो हमारा होगा कंपाउंड हमें प्रोड्यूस होगा, है ना। तो 28% बेसिकली नाइट्रोजन होगी, उस नाइट्रोजन कंटेन करेगा कौन, जो हमें ऑर्गेनिक कंपाउंड गिवन है 0.5 ग्राम। तो उसने पूछा था बताओ परसेंटेज ऑफ नाइट्रोजन कितना होगा उसके अंदर, तो कितना होगा, 28% होगा। तो जो इसका करेक्ट आंसर होगा वो क्या होगा, 28 होगा। तो ना आंसर ये होगा, ना ये होगा, ना ये होगा। आई होप आपको ये पूरा कंसेप्ट समझ में आया होगा, ये वीडियो क्लियर हुई होगी। Thank you so much for watching this video.
Class 6 से 12 से लेके NEET, I I T, JEE mains और एडवांस के लेवल तक 10 मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut App या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स 8400400400 पर।